नमस्कार, मैं आदर्श शिवम और आप देख रहे हैं Bihari news. जो नहीं हो सके पूर्ण काम, मैं उनको करता हूं प्रणाम। ऐसे ही थे महान छवि वाले बाबा नागार्जुन, जो हिंदी और मैथिली के अप्रतिम लेखक और कवि के नाम से पहचाने जाते थे। बाबा नागार्जुन अनेक भाषाओं के ज्ञाता थे। उनका जन्म तीस जून उन्नीस सौ ग्यारह को बिहार के मधुबनी जिला में Satlakha में हुआ था, जो कि उनका ननिहाल था, लेकिन उनका पैतृक गांव वर्तमान में दरभंगा जिले के तरौनी में पड़ता है। बाबा नागार्जुन का पूरा नाम वैद्यनाथ मिश्र था, लेकिन बचपन में उनके माता पिता उन्हें ThakanMisar के नाम से पुकारते थे। इनके पिता का नाम गोकुल मिश्र और माता का नाम उमा देवी था। यह अपनी माता पिता के पांचवी संतान थे। गोकुल मिश्र के चार संतान के आकस्मिक मृत्यु के बाद वो काफी भयभीत हो गए थे। गोकुल मिश्र ईश्वर के प्रति आस्थावान तो पहले से ही थे, लेकिन उन दिनों अपने आराध्य देव शंकर भगवान की पूजा ज्यादा ही करने लगे थे। वैद्यनाथ धाम यानी देवघर जाकर बाबा वैद्यनाथ की उन्होंने यथाशक्ति उपासना शुरू की। फिर वहां से लौटने के बाद घर में पूजा पाठ में भी समय बिताने लगे। फिर जो पांचवी संतान हुई तो मन ही मन यह आशंका भी पनपी कि चार संतान की तरह यह भी कुछ समय ठक्कर चल बसेगा, अतः इसे ठक्कन कहा जाने लगा। काफी दिनों बाद इस ठक्कन का नामकरण हुआ और बाबा वैद्यनाथ की प्रसाद मानकर इस बालक का नाम वैद्यनाथ मिश्र रख दिया गया। वैद्यनाथ मिश्र ने हिंदी साहित्य में नागार्जुन तथा मैथिली में यात्री नामक उपनाम से कई रचनाओं की शुरुआत की। शुरुआती दौर में ही उनकी हिंदी कविताएं यात्री के नाम से ही छपी थी। बाबा नागार्जुन ने प्राकृतिक, किसान, राजनीति और अन्य ऐसी विषयों पर कविताएं लिखी जिन्हें पहले कविता का विषय नहीं माना जाता था। जब वो काशी में रहते थे तो उन्हें वैदेह उपनाम से भी कविताएं लिखी थी। सन उन्नीस सौ छत्तीस में सिन्हल के बिंदल्यकार परिणय में ही नागार्जुन नाम उन्होंने ग्रहण किया था, लेकिन कुछ मित्रों के आग्रह व दबाव में आकर सन उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी के बाद उन्होंने हिंदी में नागार्जुन के अलावा किसी नाम को नहीं लिखने का निर्णय लिया था। फिर उसके बाद उन्होंने अपने हर लेख में अपना नाम नागार्जुन ही रखा। बाबा नागार्जुन की पहली प्रकाशित रचना एक मैथिली कविता थी, जो कि सन उन्नीस सौ उनतीस में लहरिया सराय दरभंगा से प्रकाशित मिथिला नामक पत्रिका में छपी थी। उनकी पहली हिंदी रचना राम के प्रति नाम कविता थी, जो सन उन्नीस सौ चौंतीस में लाहौर से निकलने वाली साप्ताहिक विश्व बंधु में छपी थी। बाबा नागार्जुन लगभग अड़सठ वर्ष यानी सन उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ सत्तावन तक साहित्य से जुड़े रहे।
वो कविता, कहानी, निबंध, बाल साहित्य, उपन्यास, स्मरण तथा यात्रा वृत्तांत सभी विधाओं में उन्होंने अपनी कलम चलाई थी। बाबा नागार्जुन मैथिली एवं संस्कृत के अलावा बंगला भाषा और साहित्य से बाबा नागार्जुन का लगाव आरंभ काल से ही था। ऐसे थे बाबा नागार्जुन। ऐसे ही रोचक कहानी और बायोपिक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे Bihari news. तब तक के लिए धन्यवाद।